नमस्कार, मैं हूँ मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है SPN9news में। बिहार में सियासत एक बार फिर से गरमाते हुए नजर आ रही है। दरअसल बिहार की राजनीति से bjp अलग हो चुकी है, लेकिन अब बगावती सुर कहीं ना कहीं महागठबंधन के अंदर सुनाते हुए दिखाई दे रहे हैं कांग्रेस की पार्टी के नेता। जी हाँ, कांग्रेस पार्टी अब मंत्रिमंडल विस्तार से पहले जिस तरह से डिमांड रख रही है, नीतीश कुमार की टेंशन बढ़ती हुई नजर आ रही है। कांग्रेस पार्टी मंत्रिमंडल विस्तार में एक सम्मानजनक स्थान चाहती है और ऐसे में विधायकों के संख्या बल को लेकर उसी के हिसाब से मंत्रिमंडल विस्तार का विभाजन हो, इस तरह की बातें, इस तरह का डिमांड जो है कांग्रेस पार्टी रख रही है। लेकिन उनकी मांगों को कहीं ना कहीं नजरअंदाज कर रहे हैं नीतीश कुमार। और अब कांग्रेस पार्टी ने साफ लफ्जों में ये समझा दिया है कि उनके बस एक ही नेता है, वो है rahul gandhi। यानी कि अगर नीतीश कुमार उनके ऊपर चलाने की कोशिश करेंगे तो वो उनकी नहीं सुनेंगे। और ऐसे में देखा जा रहा है कि अब कहीं ना कहीं महायुद्ध छिड़ता हुआ नजर आ रहा है महागठबंधन के बीच। तो चलिए इन सभी मुद्दों पर आज हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ चर्चे में सबसे पहले मौजूद है प्रज्ञा। प्रज्ञा, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी मेघा।
प्रज्ञा, जिस तरह से बिहार की राजनीति अभी देखी जा रही है, bjp का सफाया हो चुका है, लेकिन अब समस्याएं अपने ही गठबंधन के बीच दिखाई दे रही है नीतीश कुमार को। कांग्रेस पार्टी एक सम्मानजनक स्थान चाहती है। जैसा कि देखा गया है कि सीएम कुर्सी जो है जेडीयू के पाले में आई है और आरजेडी के पाले के आरजेडी के पाले में जो है उप मुख्यमंत्री का जो है पद आया है। ऐसे में कांग्रेस पार्टी भी कुछ ऐसे मंत्रालय को चाहती है जो कि सम्मानजनक हो और उनकी जो यहाँ पर स्थान हो महागठबंधन में वो थोड़े मजबूत हो। तो ऐसे में ये मांग कितनी जायज है, क्योंकि चार मंत्री पदों की मांग यहाँ पर की जा रही है जबकि उन्नीस विधायक बल है उनके पास, तो ये मांग कितने हद तक सही है और अगर यहाँ पर ये मांग पूरी नहीं होती है तो क्या लगता है महागठबंधन शुरू होने से पहले ये सरकार में कोई समस्या आ सकती है?
जी बिल्कुल, देखिए साफ तौर पर कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी के साथ काफ़ी ज़्यादा नाइंसाफ़ी बिहार में होती हुई दिख रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो महागठबंधन बन पाया उसमें कांग्रेस पार्टी का बहुत बड़ा योगदान है। और ऐसे में आ, सरकार में अगर कांग्रेस पार्टी को कोई बड़ा योगदान नहीं मिल रहा, कोई पद नहीं मिल रहा, तो उनका गुस्सा होना लाजमी है। क्योंकि देखिए जहां एक और नीतीश कुमार, उनका तो कोई नुकसान नहीं हुआ, पहले भी वो सीएम थे और इस बार भी सीएम ही बने हैं। बात करें अगर तेजस्वी यादव की तो वाकई में उनका भी फायदा हो गया, क्योंकि उन्हें डिप्टी सीएम की कुर्सी मिल गई। और अगर देखें सरकार में जब भी बात आती है तो सीएम के बाद डिप्टी सीएम ही सबसे ऊपर माना जाता है। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी का अगर डर है या ये डिमांड है कि उन्हें भी कोई बड़ा पद मिलना चाहिए तो वाकई में मिलना चाहिए, क्योंकि महागठबंधन की अगर बात करें तीनों पार्टियां यहाँ पर बराबर की हिस्सेदार हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी को अगर हिस्सेदारी कम मिल रही है तो उनका नाराज होना लाजमी है। और ऐसे में अगर बात करें कि गठबंधन यहाँ पर शुरू होने से पहले ही टूट सकता है, तो बिल्कुल टूट सकता है। कहीं ना कहीं ऐसा ही हमने महाराष्ट्र की सियासत में भी देखा कि भले ही bjp को बाहर करने के लिए जिस तरीके से एमवीए का गठबंधन हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं एनसीपी और शिवसेना के बीच नाराजगी हमेशा से ही देखने को मिली और कहीं ना कहीं कलह हमेशा से अंदर चलती ही रही। हालांकि गठबंधन टूटने की पीछे की वजह कुछ और थी, लेकिन यहाँ पर अगर कांग्रेस पार्टी का भी कैबिनेट विस्तार से पहले ही ऐसा हाल है तो काफ़ी सही है, और अगर अभी ही कैबिनेट से पहले ही अगर ये चीज़ें साफ हो जाती है तो कांग्रेस पार्टी के लिए काफ़ी सही है, क्योंकि अगर अभी होता है कि चलिए ठीक है कोई बात नहीं, कैबिनेट विस्तार के बाद कोई बड़ा पद दे दिया जाएगा कांग्रेस पार्टी के नेताओं को, तो वो गलत होगा, क्योंकि फिर वही वाली चीज़ हो जाएगी जैसे महाराष्ट्र में हो रहा है। महाराष्ट्र में शिंदे गुट के कई नेताओं का गुस्सा इसीलिए फूट रहा है कि आखिरकार क्यों इतना वक्त लगाया जा रहा है और क्यों नहीं विधायकों को जगह दी जा रही है। क्योंकि देखिए जब भी विधायक गठबंधन का हिस्सा बनते हैं तो उनकी एक ही डिमांड होती है कि हमें मंत्रिमंडल में जगह मिलनी चाहिए, और अगर कांग्रेस पार्टी का नेताओं का अगर ये गुस्सा है तो वो लाजमी, और कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को भी ये चीज़ सोचनी चाहिए कि अगर वो एक बार फिर से सत्ता में आए हैं तो उसके पीछे कांग्रेस पार्टी और आरजेडी दोनों की बराबर की हिस्सेदारी और दोनों का योगदान बराबर का है, तो उन्हें कैबिनेट में जगह भी दोनों को देनी चाहिए। हालांकि डिप्टी सीएम भले ही आरजेडी के पाले में आया है, लेकिन इस चीज़ को देखते हुए कैबिनेट में कहीं ना कहीं कांग्रेस को ज़्यादा हिस्सेदारी देनी चाहिए नीतीश कुमार को।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रज्ञा अपनी राय रखने के लिए। देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी जो है अपनी हिस्सेदारी को लेकर अब जंग छेड़ते हुए दिखाई दे रही है और इस जंग में कहीं ना कहीं महागठबंधन झुलसती हुई नजर आ रही है। देखा जा रहा है कि महागठबंधन की जो सरकार है उसकी शुरुआत, पारी की जो शुरुआत है वो होने से पहले ही कहीं ना कहीं क्लीन बोल्ट ना हो जाए, इस बात का खतरा भी नीतीश कुमार को होते हुए दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पर मंत्रालयों के विभाजन की बात की जाए तो यहाँ पर देखा जा रहा है कि नीतीश कुमार ने अपने सीएम कुर्सी के साथ साथ यहाँ पर गृह मंत्रालय भी अपने पाले में कर लिया है और इसे लेकर भी कहीं ना कहीं जेडीयू के बीच जंग छिड़ी है। और अब महत्वपूर्ण मंत्रालय जो जनता से जुड़े मंत्रालय होते हैं जैसे कि शिक्षा, स्वास्थ्य, इसी की डिमांड अब कर रही है कांग्रेस पार्टी। चलिए अब हमारे साथ जुड़ चुकी है साक्षी। साक्षी से राय लेना चाहेंगे कि ये जो डिमांड यहाँ पर कांग्रेस पार्टी कर रही है, ये जो बार बार कह रही है कि सम्मानजनक मंत्रालय उन्हें मिलना चाहिए, अधिकार मिलना चाहिए, ये कितने हद तक सही है और ज़रूरी है कांग्रेस पार्टी के लिए बिहार की राजनीति में, क्योंकि बहुत मुश्किल से कमबैक किया है, लेकिन अब तेवर कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी के बदलते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने साफ लफ्जों में ये समझा दिया है कि नीतीश कुमार हमारे नेता नहीं है, हमारे एक ही नेता है, वो है rahul gandhi। तो क्या ये जो बगावत की आग है अभी से ही सुलगनी शुरू हो चुकी है बयानबाजी को देखते हुए, आपको क्या लग रहा है?
बिल्कुल, जिस तरह से यहाँ बगावत दिखाई दे रही है, जिस तरह से यहाँ पर सभी का मूड चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए, पहले क्या होता है, शुरुआती दौर में हम लोग इस तरह का फैसला ले लेते हैं गठबंधन का, जैसे कि लिया कि हम आगे की चीज़ें जो है वो मेंटेन कर लेंगे, या फिर हमें जिस तरह से सरकार बनानी है, जिस तरह से भी चूज़ करना है तो वो चूज़ करके इन्होंने bjp को साइड करके जिस तरह से कांग्रेस के साथ गठबंधन किया है, जिस तरह से इन्होंने यहाँ बड़ा खेल खेला है। तो यहाँ जिस तरह से एक एक आज चीज़ें इस तरह से हो रही हैं, अनबने सामने आ रही हैं, कोई मान नहीं रहा है, तो ये अगर चीज़ें हो रही हैं तो इनसे बहुत बड़ा फ़र्क अब इस गठबंधन में पड़ने वाला है। लेकिन इन, इन सब चीज़ों से वही है, हर चीज़ों में जनता ही फिसती है, राजनीति तो होनी है, जनता का यहाँ बुरा हाल होने वाला है, क्योंकि अगर ऐसे फैसले लेंगे, अगर इन्हीं चीज़ों में समय लगाएंगे तो आगे के चुनावों के लिए कैसे ध्यान दे पाएंगे।
जी बिल्कुल, यहाँ पर बीच में कहीं ना कहीं राजनीति के जनता फंस रही है। लेकिन यहाँ पर सवाल एक उठ रहा है कि अगर आज मांग इनकी नहीं पूरी होती है, क्योंकि नीतीश कुमार अपनी तरफ से साफ है कि वो मंत्रालय नहीं देंगे, तो क्या यहाँ पर पार्टी का गठबंधन जो है वो टूट सकता है? महागठबंधन की जो सरकार अब बिहार में बनी है, क्या वो टूट सकती है? और यहाँ पर अगर टूटती है तो फायदा किसको होगा?
देखिए, जिस तरह से एक बार गठबंधन टूटा है नाराजगी से, दूसरी बार भी टूट जाएगा, तो ये चीज़ें तो होती ही है ना कि आप जब नाराज़ होते हैं, आप नाराज़ होकर आप फिर ऐसे डिसीजंस लेते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अभी सरकार आपके हाथ में, आप गठबंधन से यहाँ खड़े हुए हैं और जनता का सपोर्ट अगर आपके पास है तो आपकी सरकार कहीं नहीं जाएगी, आप किसी के भी साथ गठबंधन कर लीजिए। नीतीश का कुमार का इस चीज़ में कुछ नहीं बिगड़ा है, नीतीश कुमार सीएम थे, सीएम है और उन्हें पता है कि मेरे कहने से क्या चीज़ें चलने वाली हैं, मुझे किस तरह का डिसीजन लेना है। तो मंत्रिमंडल की जहाँ बात है वहाँ पर अगर इस तरह के तेवर वो दिखाने शुरू करेंगे तो वो चीज़ जिसके साथ गठबंधन हुआ उन्हें भी दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं bjp को यहाँ एक ये चीज़ लगेगी कि चलिए हम अलग हुए तो हम इन चीज़ों से बच गए हैं, हमारा यहाँ कोई नुकसान नहीं हुआ।
लेकिन यहाँ पर sonia gandhi की अगर बात की जाए तो बिहार की राजनीति में लगातार संपर्क में थी sonia gandhi नीतीश कुमार के साथ, तो क्या लगता है अब मंत्रिमंडल विस्तार से पहले भी sonia gandhi को हस्तक्षेप करना पड़ेगा नीतीश कुमार के साथ?
जी बिल्कुल,
क्या sonia gandhi यहाँ पर कुछ डील कर सकती है मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर, या फिर यहाँ पर sonia gandhi गठबंधन तोड़ सकती है? क्योंकि अगर गठबंधन टूटता भी है तो फायदा या नुकसान नीतीश कुमार को नहीं होने वाला, सरकार उनकी रहेगी।
नहीं होने वाला, बिल्कुल।
तो sonia gandhi क्या लगता है अब क्या कदम उठाने वाले?
देखिए, sonia gandhi के लिए बहुत बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि आप ये देखिए कि इस वक्त कांग्रेस के लिए बहुत ज़रूरी था बिहार के साथ गठबंधन करना और ये बहुत बड़ी बात है कि bjp के साथ गठबंधन टूट रहा है और कांग्रेस वहां पर पहुंच जाए या sonia gandhi यहाँ पर मौका देख ले, तो एक गठबंधन होना बहुत बड़ी बात थी। नहीं मानते वो बात अलग है, लेकिन अगर आप यहाँ भी गठबंधन तोड़वा लेंगे और अगर यहाँ नीतीश कुमार ने आपके साथ गठबंधन तोड़ दे तो आप ये देखिए कांग्रेस कहाँ जाएगी। कांग्रेस बड़ी मुश्किल में संभली है, संभलने की कोशिश कर रही है और यहाँ पर जिस तरह से अगर ज़्यादा डिमांडें आपकी रहेंगी, आप जिस तरह से rahul gandhi की बात कर रहे हैं, जिस तरह से बात कर रहे हैं कि हाँ उन्हीं के हाथ में जो है आपका जो सरकार है, आपकी जो जिस तरह से कांग्रेस पार्टी है वो उनके हाथ में रहेगी, तो अगर ये ही चीज़ें रही तो आप किस तरह से सर्वाइव करेंगे? आप गठबंधन में हैं और यहाँ पर भी आप अपनी चलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हाँ sonia gandhi ने जिस तरह से पहले मौका देखा, अभी भी वो मौका देकर यहाँ पर अपनी ज़रूर बात बना सकती हैं।
जी बहुत बहुत शुक्रिया साक्षी अपनी राय देने के लिए। तो यहाँ पर एक अहम सवाल यही उठता है कि आज बिहार में कांग्रेस के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है, मंत्रालय या फिर सत्ता में रहना? चलिए इस सवाल के साथ आपको छोड़ जाते हैं और आपकी इस पर क्या राय है ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही, आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।